Revision everything में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, इसके पहले उत्तर मुग़ल काल का हमने एक वीडियो देखा हुआ है, जहाँ पे हमने अहमद शाह तक पढ़ा हुआ है। तो आज हम उसी के आगे देखेंगे। तो देखिए, अहमद शाह के बाद जो अगला शासक हुआ वो आलमगीर द्वितीय हुआ, ठीक है, आलमगीर द्वितीय। इसके समय सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ। इस युद्ध में लॉर्ड क्लाइव ने सिराजुद्दौला को पराजित कर दिया। इस युद्ध के बाद अंग्रेजों को भारत में शासन करने का एक सुनहरा मौका मिल गया। देखिए, इसके पहले जो फर्रुख सियर था उसने अंग्रेजों को, अंग्रेजों से धन लेकर उनको बंगाल में मतलब व्यापार करने की छूट दी थी। लेकिन अब आलमगीर द्वितीय के समय सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हो गया। इस युद्ध के बाद अंग्रेजों ने बंगाल पर पूरी तरीके से शासन कर लिया, पूरी तरीके से बंगाल को अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया, ठीक है। फिर अब आलमगीर द्वितीय के बाद शाह आलम अगले शासक हुए। शाह आलम में है उत्तर मुग़ल काल में इसका कार्यकाल सबसे लंबा था, यानी इसके पहले जितने भी शासक हुए हैं उन सब का कार्यकाल छोटा रहा है और उत्तर मुग़ल काल में सबसे बड़ा शासनकाल अहमद शाह द्वितीय, माफ कीजिएगा, शाह आलम द्वितीय का रहा है, ठीक है। इसके समय सत्रह सौ इकसठ का पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ। देखिए, पहले जो पानीपत के दोनों युद्ध हुए हैं वो मुगल शासकों और अन्य के बीच में हुए हैं, लेकिन जो पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ है ये मराठों और अहमद शाह अब्दाली के मध्य हुआ था। इस युद्ध में अफगान सेनापति अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को पूरी तरह पराजित कर दिया और यही जो युद्ध था पानीपत का तृतीय युद्ध, यही मराठों के विनाश का कारण बना। वो हम मराठ, जब मराठा साम्राज्य पढ़ेंगे तो वहाँ पे इसके बारे में अच्छे से चर्चा करेंगे, ठीक है। तो देखिए, इसी के समय सत्रह सौ चौंसठ को बस बक्सर का युद्ध हुआ, यानी इसके पहले आलमगीर द्वितीय के समय प्लासी का युद्ध हुआ था, लेकिन अब शाह आलम द्वितीय के समय बक्सर का युद्ध हुआ जो कि सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ। इस युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व हेक्टर मुनरो कर रहा था। देखिए, आलमगीर द्वितीय के समय जो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ, उस समय जो रॉबर्ट क्लाइव था वो सेना का नेतृत्व कर रहा था। लेकिन अब जब बक्सर का युद्ध हो रहा है, इस समय अंग्रेजों का जो नेतृत्व कर रहा था वो हेक्टर मुनरो कर रहा था, ठीक है। हेक्टर मुनरो ने शाह आलम द्वितीय के नेतृत्व में बनी तिलगुट सेना को पराजित कर दिया। यानी देखिए, जो ये युद्ध था बक्सर का युद्ध, इसमें तीन राजाओं की सेना आपस में लड़ रही थी, इसीलिए इसको तिलगुट सेना बोला गया, ठीक है। और इन तीनों सेनाओं का जो मेन नेतृत्व कर रहा था वो अहमद शाह, माफ कीजिएगा, शाह आलम द्वितीय कर रहा था, ठीक है।
और ये युद्ध में जब पराजित हो गए, इसके बाद इलाहाबाद की संधि हुई। देखिए, इलाहाबाद की संधि के तहत शाह आलम द्वितीय ने अंग्रेजों को बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी सौंप दी। इस प्रकार बंगाल के क्षेत्र में द्वैध शासन आरंभ हो गया। इसके पहले जो अंग्रेज थे वो बंगाल में केवल व्यापार कर रहे थे, लेकिन अब युद्ध में जीतने के बाद उन्होंने बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी अपने क्षेत्र में ले ली, अपने अधिकार क्षेत्र में ले ली। दीवानी का कहने का अर्थ है कि जो पैसे रुपए से मामला होता है, जैसे कि टैक्स वसूलना, उसको कहाँ कहाँ देना है, इन सब मामला यानी पैसे रुपए से जितना संबंधी मामला था यानी दीवानी मामला, वो सब अंग्रेजों ने अपने पास रख लिया। बाकी और जो प्रशासनिक मामला था वो राजा को ही सौंप दिया, यानी शाह आलम द्वितीय को ही सौंप दिया। ठीक है, फिर उसके बाद है इलाहाबाद की संधि के तहत ही शाह आलम द्वितीय को अंग्रेजों ने पेंशन भोगी बना दिया गया और अंग्रेजों ने शाह आलम द्वितीय को अपने संरक्षण में ले लिया। यहाँ पे पेंशन भोगी क्यों कहा गया? क्योंकि देखिए जितना टैक्स वगैरह वसूला जाता था सब अंग्रेज वसूलते थे, तो जाहिर सी बात है कि राजा के पास भैया अपना पैसा होता नहीं था, अपना घर चलाने के लिए, सारा प्रशासनिक क्षेत्र में कार्य करने के लिए उसके पास खुद के पास पैसे नहीं होते थे। तो अंग्रेज क्या करते थे, उनको पेंशन दे देते थे कि भैया ये लो इतना पेंशन आप अपने पास रखो और अपना खर्चा पानी देखो और प्रशासन संभालो। ठीक है, और इसीलिए अंग्रेजों ने शाह आलम द्वितीय को पेंशन देना शुरू कर दिया। ठीक है, अब आगे देखते हैं। अब शाह आलम द्वितीय के बाद अगला शासक अकबर द्वितीय हुआ। ठीक है, देखिए यह अंग्रेजों के संरक्षण में शासक बनने वाला पहला मुगल शासक था। जाहिर सी बात है इसके पहले जो शासक थे वो अंग्रेजों के संरक्षण में पैदा नहीं हुए थे, ना ही उनके संरक्षण में राजा बने थे, बल्कि बाद में जब युद्ध हुआ उसके बाद उन्होंने उसे अपना संरक्षण में ले लिया और अब पेंशन भोगी बना दिया। तो जो अकबर द्वितीय था ये अंग्रेजों के संरक्षण में शासक बनने वाला पहला शासक था। ठीक है, यह भी अंग्रेजों का पेंशन भोगी था। अंग्रेजों ने इसके पेंशन को कुछ कम कर दिया। तो देखिए पहले अंग्रेज शासकों को बहुत ज़्यादा पेंशन देते थे, लेकिन धीरे धीरे करके उन्होंने पेंशन में कटौती करनी शुरू कर दी और इसी तरह उसने अकबर द्वितीय का जो पेंशन था उसमें भी कटौती कर दी। इसने राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी, तभी से वे राजा राम मोहन कहलाने लगे। यहाँ पे देखिए कई बार मान लीजिए अगर पूछ लिया जाए आपसे कि बताइए राम मोहन राय जी को राजा की उपाधि किसने दी, तो मुगल शासक अकबर द्वितीय ने उन्हें राम राजा की उपाधि दी, तभी से वो राजा राम मोहन राय कहलाने लगे। और उनका जो वास्तविक नाम है वो राम मोहन राय ही है। बाद में जब उन्हें राजा की उपाधि मिली उसके बाद वे राजा राम मोहन राय कहलाने लगे। ठीक है, अब अकबर द्वितीय के बाद अगला शासक बहादुर शाह द्वितीय बना।
यह ज़फ़र नाम की पत्रिका लिखता था, जिस कारण इसका नाम बहादुर शाह ज़फ़र पड़ा। देखिए, अब हैं तो ये शासक, देखना चाहिए इनको अपना राज्य, लेकिन ये बैठ के पुस्तक पत्रिका लिखते थे। इस और इनका जो पत्रिका था उसका नाम ज़फ़र था, ज़फ़र याद रखिएगा। इसीलिए जो बहादुर शाह द्वितीय था इसका नाम ही बहादुर शाह ज़फ़र पड़ गया। तो अगर आपसे पूछा जाए, बात आई है बहादुर शाह ज़फ़र को ज़फ़र क्यों कहा जाता है, तो देखिए ये ज़फ़र नामक पत्रिका लिखता था, इसीलिए इसका नाम बहादुर शाह ज़फ़र पड़ा, ठीक है। यह भी अंग्रेजों के संरक्षण में शासक बना। इसने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में भारतीय सैनिकों का नेतृत्व किया। अतः अंग्रेजों ने इसे हुमायूं के मकबरे के समीप पकड़कर इसे रंगून यानी म्यांमार में भेज दिया। देखिए, जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, वहाँ पर हर जगह से अलग-अलग लोग लोग नेतृत्व कर रहे थे, लेकिन अगर बोला जाए कि पूरे भारतीय सैनिकों का नेतृत्व कौन कर रहा था, तो बहादुर शाह ज़फ़र कर रहा था। लेकिन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जब विफल हो गई तो उसके बाद अंग्रेजों ने बहादुर शाह ज़फ़र को पकड़ लिया, क्योंकि भाई नेतृत्व तो यही कर रहा था तो पकड़ा तो यही जाएगा ना। तो अंग्रेजों ने इसे पकड़ लिया और इसे रंगून भेज दिया, ठीक है। रंगून में ही बहादुर शाह का मकबरा है, वहाँ भेजा है तो वहीं पे इसकी मृत्यु हो गई, इसलिए इसका मकबरा भी वहीं है, ठीक है। इसने अपने जीवन काल में ही दिल्ली में अपना मकबरा बनवाया था, किंतु यह खाली रह गया। अब जाहिर सी बात है, इसकी जब मृत्यु रंगून में हुई है तो दिल्ली में इसने जो अपना मकबरा बनवाया था वो खाली ही रह जाएगा। अब बताइए इनकी बुद्धि की मरने से पहले ही इसने अपना मकबरा बनवा लिया। इसने भी सोचा होगा पता नहीं बाद में कोई हमारा मकबरा बनवाता भी है कि नहीं, इसीलिए इसने पहले ही अपना मकबरा बनवा लिया। बहादुर शाह अंतिम मुगल शासक था। इसके बाद पूरे भारत में अंग्रेजों का ही शासन चल रहा था, क्योंकि देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तो विफल हो गई, तो उसके बाद भी अंग्रेजों का ही शासन चल रहा था और बहादुर शाह ज़फ़र जो था वो अंतिम मुगल शासक था। इसके बाद पूरे भारत पर तो पहले से ही अंग्रेजों का नियंत्रण था, लेकिन जब बहादुर शाह मर गया, मतलब इसको पराजित हो गया, इसको रंगून भेज दिया गया, तो पूरी तरीके से भारत पर अंग्रेजों का ही शासन हो गया, ठीक है। तो ये उत्तर मुगल काल था। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। और अब अगले वीडियो में हम लोग मुगल प्रशासनिक व्यवस्था को देखेंगे, इन सब का मुगल शासकों का मकबरा कहाँ कहाँ है उस सब के बारे में देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.